अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज हम बनाएंगे अपने स्टाइल में मछली। तो ये रोहू मछली है एक के जी। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के तीन सम टमा प्याज मैंने पीस पीस लिया है। और देख सकते हैं यहाँ पे टमाटर, और टमाटर में ही अदरक और लहसुन ले लिया है मैंने, और मैंने सरसों भी थोड़ा सा पीसा है जो कि मैंने टिफ़िन में करके रख रखा है। और यहाँ पे हम फ़िश को अपना मैरिनेट कर लेंगे। मैरिनेट करने के लिए मैंने एक चम्मच मैंने इसमें बेसन मिलाया है, और फिर लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया और नमक ले लिया मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ये थोड़ा सा अदरक लहसुन का और टमाटर का मैंने पेस्ट डाल दिया इसमें। बेसन मैंने इसलिए डाला है कि जो मछली है जो हमारा वो अच्छे से इसमें मसाले में अच्छे से चिपक जाएगा और वो मसाला जो है हमारा हटेगा नहीं। इधर हमने तेल गरम कर लिया अच्छे से। तो तेल गरम करने के बाद हम इसमें फ़िश अपने अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप इसी तरीके से आप खूब चटपटी भी अपनी मछली फ्राई कर सकते हैं, जो आप दाल चावल साथ चाहे ऐसे भी खा सकते हैं। मसाला बनाना आपके हाथ में है, तो बेसन अगर आप डाल सकते हैं तो ज़रूर डालिए, उससे ये होता है कि सारे मसाले अच्छे से चिपक जाते हैं। यहाँ पे अच्छे तरीके से सारे फ़िश अपनी फ्राई कर लेंगे। दे, देख सकते हैं गोल्डन और ब्राउन सारी मछलियाँ हमारी फ्राई हो चुकी हैं यहाँ पे। तब हम इनको निकाल लेंगे। तो दोस्तों रेसिपी मेरी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस तरीके से हम सारी मछलियों को फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद मैंने यहाँ पे उसी तेल में ही मैंने आधा चम्मच मैंने मेथी डाला है। मेथी चटकने के बाद हम इसमें प्याज का अपना पेस्ट डाल देंगे। तो प्याज को हम भी अच्छे से भूनने के बाद इसमें हम टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और देख सकते हैं इसमें मैं जो मैंने सरसों पीसा था वो डाल रही हूँ दो चम्मच। ये पीली वाली सरसों लिए, फिर एक दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और मिर्ची मैंने मतलब तीखी अपने हिसाब से ही लिया है, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और फिर मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी मिलाई है। तो अच्छे से सारे मसालों को मिक्स करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं हमारा प्याज जो है, प्याज हमारा हल्का सा भून गया है। अब इनको थोड़ा सा और भूनने के बाद हम इसमें मसाला डाल देंगे अपना सारा। मसाले को अच्छे से भूनने के बाद हमने ढक के मैंने पाँच मिनट तक मैंने इसको अच्छे से भून भून लिया है। तो देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। तेल बिल्कुल, मसाला बिल्कुल हमारा जो है छोड़ दिया है बिल्कुल ही। तो हम इसको चला के दो तीन मिनट से चला के हम इसको अच्छे से वो कर लेंगे। फिर इसमें हमने गर्म पानी डाला है कि जो गर्म पानी डालने से ये होता है कि हमारा जो बॉयल जो आता है वो जल्दी आने लग जाता है इसमें। तरी आपको जितनी चाहिए आप उतने हिसाब से अपने डाल सकते हैं इसमें। तो तरी को भी हमने बॉईल कर लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे। बॉईल करने के बाद हम इसमें फ़िश डाल देंगे अपना सारा। तो यहाँ देख सकते हैं बॉईल आ गया है। इसके बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। गैस ऑफ़ करने के बाद इसमें हम ऊपर से धनिया की गार्निशिंग कर देंगे। दोस्तों रेसिपी मेरी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।